को अपने कंधे पर लाद कर हैलट इमरजेंसी से बाल रोग विभाग तक पैदल ही ले गया, लेकिन वो अपने बेटे को बचा नहीं सका और उसकी मौत हो गई। Kanpur मेडिकल कॉलेज से संबंध हैलट अस्पताल को सरकार की तरफ से मेडिकल की सारी सुविधाएँ मिलती हैं, लेकिन उसका फायदा आम लोगों को नहीं मिल पाता है और यहां तक कि अस्पताल में एक विभाग से दूसरे विभाग तक मरीज को लेकर जाना तो स्ट्रेचर तक वहां पर नहीं मौजूद रहता। तभी तो फजलगंज थाना क्षेत्र के रहने वाले सुनील के 12 वर्षीय बेटे अंश को मामूली बुखार आया था और अंश के पिता सुनील उसको लेकर के हैलट इमरजेंसी पहुंचे, लेकिन वहां के डॉक्टरों ने उसको भर्ती करने के बजाय बाल रोग विभाग जाने को कह दिया और हैलट इमरजेंसी से बाल रोग विभाग की दूरी तकरीबन 250 मीटर की है, लेकिन अस्पताल की तरफ से उसको स्ट्रेचर तक नहीं दिया गया। जब अंश की हालत ज्यादा बिगड़ी तो सुनील उसको अपने कंधे पर ही लाद करके हैलट इमरजेंसी से बाल रोग विभाग तक पैदल लेकर के चल पड़े। सुनील जब अंश को लेकर के बाल रोग विभाग पहुंचे तो वहां के डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। अंश की मौत के बाद भी अस्पताल की तरफ से उसको स्ट्रेचर नहीं मिला और उसके बाद अपने कंधे पर लाद करके सुनील अपने बच्चे को लेकर के गए। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं।